दोस्तों, मेरा नाम मनोज है और मैं आपके सामने लेकर आया हूँ UPPSC GIC lecturer physics का संपूर्ण कोर्स। यह कोर्स आपको PGT physics, TGT science, D triple S B, TGT science में हेल्प करेगा। इस कोर्स की शुरुआत मैंने की है आधुनिक भौतिकी से, यानी कि मॉडर्न Physics से। इसका पहला चैप्टर हमारा प्रकाश वैद्युत प्रभाव है और इसी को मैंने कई पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है। तो ये मेरा पहला नंबर, पहला लेक्चर नंबर वन है हमारा, ये फर्स्ट पार्ट है और इसको मैं शुरुआत आपके सामने करने वाला हूँ। मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि ये मेरा कोर्स बिल्कुल निःशुल्क है और समय-समय पर आपको मैं ये वीडियोस उपलब्ध कराता रहूँगा और उम्मीद है कि इससे आप लाभान्वित ज़रूर होंगे। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं आगे हमारे लेक्चर की। तो दोस्तों, सबसे पहले हम जानते हैं प्रकाश के बारे में और हमारा इस चैप्टर से संबंधित सबसे इम्पोर्टेंट हमारा जो सिद्धांत है जिसका नाम है प्लांक की क्वांटम परिकल्पना। यह हमारा प्लांक का क्वांटम सिद्धांत है। मैं आपको बता देना चाहता हूं कि प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या प्रकाश के तरंग सिद्धांत से नहीं की जा सकती है। इसके लिए क्वांटम सिद्धांत की आवश्यकता पड़ी थी, तो उससे पहले हम क्वांटम सिद्धांत को थोड़ा समझेंगे। तो देखो दोस्तों, मैं बताना चाहता हूँ कि क्वांटम सिद्धांत हमारा प्लांक का क्या बोलता है। तो ये बोलता है, सबसे पहले नंबर एक हमारा जो आ, सिद्धांत हमारा ये है, वो बोलता है कि जो विकिरण हमारा होता है, विकिरण यानी कि रेडिएशन, रेडिएशन का मतलब सूर्य के अंदर जो प्रकाश, अल्ट्रावायलेट रेज, माइक्रोवेव, जितनी भी तरंगें होती हैं उन सबको हम रेडिएशन बोलते हैं मिला के, जिसको Hindi बोलते हैं विकिरण। तो हमारा ये विकिरण बोलता है कि विक, सॉरी विकिरण का उत्सर्जन या अवशोषण ऊर्जा के बंडलों अथवा पैकेटों में होता है। अर्थात ये पैकेट के रूप में चलता है, डिस्क्रीट होता है, अलग-अलग होता है, लगा तरंग की तरह लगातार नहीं चलता है। ये ऊर्जा के पैकेट या बंडल्स के रूप में चलता है। आपको समझना चाहिए कि प्रकाश को जैसा मानते हैं कि तरंग के रूप में, तो ये तरंग नहीं चलती है, ये लगातार जो तरंग आती है वो छोटे पैकेट से बनी होती है, बंडल से मिलके बनी होती है। ये बात प्लांक की पहली परिकल्पना ये थी। अब उसने बोला कि जो हमारे आ, बंडल होते हैं, जो हमारे पैकेट होते हैं ऊर्जा के विकिरण के, इनका नाम होता है क्वांटा। तो दूसरा हमारा जो पॉइंट था वो ये है कि प्रत्येक पैकेट को क्वांटा कहते हैं, यानी कि प्रत्येक पैकेट क्वांटा कहलाता है। ये हमारा सेकंड इसका पॉइंट है प्लांक की क्वांटम परिकल्पना का। दोस्तों ये ज़रूरी है, UPPSC में कई बार इससे डायरेक्ट क्वेश्चन भी आया हुआ है, तो थ्योरी समझना ज़रूरी है।
इसके अलावा तीसरी बात इसमें जो है वो है इसे फोटोन भी कहते हैं। फोटोन आपने आपने अक्सर नाम सुना होगा, टाटा फोटोन वगैरह आपने सुना होगा, पहले आते थे टाटा फोटोन, नेट नेट सेटर आता था इसका। तो फोटोन आ, भी कहते हैं उस ऊर्जा के पैकेट को। फोटोन का मतलब प्रकाश होता है और प्रकाश के लिए जनरली ये सिद्धांत लागू किया गया था, तो इसको फोटोन भी कहते हैं। आई होप कि आपको ये बात समझ में आ रही होगी। तो प्लांक की क्वांटम परिकल्पना क्या बोलती है कि विकिरण का अवशोषण ऊर्जा के पैकेटों में होता है जिसे फोटोन या क्वांटा कहते हैं। अब प्रत्येक पैकेट की एक ऊर्जा भी होती है, ये समझना हमें हमें ज़रूरी है कि प्रत्येक पैकेट की ऊर्जा भी होती है, प्रत्येक फोटोन की ऊर्जा भी होती है, जिसका मान प्लांक ने हमको कुछ इस प्रकार दिया है। तो फोटोन की ऊर्जा ये होती है हमारी E equals to H nu, ये हमारी होती है फोटोन की ऊर्जा। यहाँ पर ये जो न्यू है, न्यू को बोलते हैं विकिरण की आवृत्ति आवृत्ति। विकिरण यानी कि रेडिएशन, प्रकाश के अंदर प्रकाश होता है, इंफ्रारेड यानी कि अवरक्त किरणें भी होती हैं, पराबैंगनी किरणें भी होती हैं, सूक्ष्म तरंगें भी होती हैं, रेडियो तरंगें भी होती हैं, तो इन सबको मिला के विकिरण बोलते हैं। तो विकिरण की आवृत्ति, तो न्यू हमारा विकिरण की आवृत्ति, रेडिएशन की फ्रीक्वेंसी। और यहाँ पे जो एच आपको दिख रहा है इसे बोलते हैं प्लांक नियतांक। एक कांस्टेंट वैल्यू है हमारी, प्लांक नियतांक इसे बोलते हैं। प्लांक के नाम पर इस नियतांक का नाम पड़ा हुआ है। इसकी एक फिक्स वैल्यू भी होती है, H equals to six point six into ten to the power minus thirty four joule second. ये इसकी आ, मान होता है प्लांक के नियतांक का। अब एक बात यहाँ पे बता दूं कि ऊर्जा का जो अवशोषण या उत्सर्जन होता है वो हमेशा इंटीग्रल मल्टीपल में होता है, यानी कि पूर्ण गुणज में। अर्थात कभी भी जैसे एक फोटोन की ऊर्जा एच न्यू हो गई हमारी, दो फोटोन की ऊर्जा टू एच न्यू हो गई हमारी, तीन फोटोन की ऊर्जा तीन एच न्यू हो गई हमारी। तो हमेशा ऊर्जा यदि उत्सर्जित होगी तो इन्हीं नंबरों में होगी, one H one H nu, two H nu, three H nu, four H nu, five H nu, ठीक है ना। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि one point five H nu, two point five H nu, क्योंकि एच न्यू एक फोटोन की ऊर्जा है तो दो फोटोन मतलब टू एच न्यू। कभी ऐसा नहीं हो सकता कि two point five H nu हमारे पास आ जाए, क्योंकि फोटोन ढाई या तीन, साढ़े तीन में नहीं होता है। तो ऊर्जा का अवशोषण या उत्सर्जन हमारा होता है H nu, two H nu, three H nu इत्यादि में ये हमारा होता है।
दूसरी चीज़ इसमें मेन बात है कि यह कभी भी तरंग की तरह संतत नहीं होता है, यानी कि ऊर्जा का अवशोषण या उत्सर्जन संतत यानी कि लगातार नहीं होता है। तरंग में क्या होता है, तरंग कभी भी टूटती नहीं है, तरंग एक लगातार आती है हमारे पास, तो तरंग की तरह ये नहीं होता, क्योंकि यदि हम तरंग मानते हैं यहाँ पर तो प्रकाश वैद्युत प्रभाव की व्याख्या हम लोग नहीं कर पाएंगे, इसमें क्या चल रहा है ये हम नहीं समझ पाएंगे। तो यहाँ पर ये मानना है कि पैकेट में हो रहा है, अर्थात ये कभी भी तरंग के रूप में नहीं हो रहा है, तो संतत नहीं हो रहा है। इस पॉइंट से भी सीधे सीधा सीधा सवाल आपको UPPSC में मिल सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए, यदि हमारे पास एन फोटोन हो तो उनकी एनर्जी हमारी हो जाएगी E equals to N H nu. ये हमारा सामान्य सूत्र हो गया। एन फोटोन की संख्या हमारे पास है यहाँ पर, मैं आपको बताना चाहता हूँ, यदि एक फोटोन है तो एक एन इक्वल्स टू वन लेंगे, एंड यदि दो फोटोन है तो एन इक्वल्स टू टू ले लेंगे, तीन फोटोन तो एन इक्वल्स टू थ्री। जितने फोटोन आपको दे रखे हों उतनी ही आप यहाँ पर एन की वैल्यू ले सकते हैं। अब यहाँ एक बात समझने की है आवृत्ति के बारे में, कुछ दो एक दो बेसिक फॉर्मूले आपको बता देता हूँ। तो आवृत्ति यानी कि फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला भी हम यहाँ पर थोड़ा देख लेते हैं। देखिए, आवृत्ति न्यू इक्वल्स टू हमारा होता है सी अपॉन लैम्डा, ये हमारा फॉर्मूला है। सी इक्वल्स टू हमारा जो यहाँ पर वैल्यू हमारी है वो है विकिरण का चाल, विकिरण का वेग, विकिरण यानी कि रेडिएशन है। तो प्रकाश की चाल या अवरक्त किरणें या फिर यूवी रेज, जो भी किरणें हम लेंगे उनकी चाल यहाँ पर नोटिस करेंगे, लिख देंगे सॉरी। तो सी हमारा विकिरण की चाल, विकिरण यानी कि प्रकाश, अवरक्त किरणें या जो भी हो, जो भी हम रेडिएशन यूज़ करेंगे अपने प्रयोग में। और लैम्डा यहाँ पर होती है तरंग दैर्ध्य। हर विकिरण की तरंग दैर्ध्य अलग अलग होती है, गामा किरणों की अलग होती है, एक्स किरणों की अलग होती है, हर रे हर रेडिएशन की जो तरंग दैर्ध्य है उसकी वैल्यू अलग अलग होती है। तो अब हम क्या कर सकते हैं, इस न्यू की वैल्यू को अपने उपरोक्त सूत्र यानी कि E equals to N H nu में रख सकते हैं। तो यहाँ पे न्यू की जगह हम रखेंगे जब, तो यहाँ पे ऊर्जा का एक और सूत्र हमको मिल जाएगा यहाँ पर। तो ई इक्वल्स टू हमारा हो जाएगा N H C upon lambda. यदि हम एन इक्वल्स टू वन ले लें यहाँ पर, तो इसको हम ऐसे भी ले सकते हैं, E equals to C upon lambda, H C upon lambda. ये हम ये भी सूत्र हम लोग यूज़ करेंगे। यहाँ पे जनरली एक फोटोन की हम लोग यहाँ पे बात कर बात करेंगे, H C upon lambda. H Planck नियतांक, सी रेडिएशन का विकिरण का वेग, एंड लैम्डा यहाँ पर तरंग दैर्ध्य। तो आइए कुछ अब सवाल करते हैं इसके ऊपर जो पुराने एग्जाम में आए हुए हैं। तो पहला प्रश्न आपको दिख रहा है कि 100 एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य वाले फोटोन की ऊर्जा क्या होगी। तो इसको हम थोड़ा सा समझेंगे कि यहाँ पे देखो तरंग दैर्ध्य हमको दे रखी है 100 एंगस्ट्रॉम, तो यहाँ पे हमारा जो लैम्डा हो गया, लैम्डा हमारा हो जाएगा 100 एंगस्ट्रॉम।
तो यहाँ पे देखो सबसे पहले हम लिखेंगे लैम्डा इक्वल्स टू हंड्रेड एंगस्ट्रॉम। अब देखो एक एंगस्ट्रॉम यानी कि ten to the power minus ten metre हमारा ये होता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये आपको ये थोड़ा सा याद रखना पड़ेगी क्योंकि जनरली छोटी डिस्टेंस हम लोग जनरली इसको एंगस्ट्रॉम में ही लेते हैं। तो one angstrom equals to ten to the power minus ten metres, इसकी वैल्यू यहाँ पुटअप कर देंगे। तो यहाँ पे एंगस्ट्रॉम को हटाकर हम यहाँ ले सकते हैं hundred into ten to the power minus ten metres. ये हमारी वैल्यू हो गई हमारी। हमको अब ऊर्जा निकालनी है तो हमको ई की वैल्यू हमको फाइंड करनी है। आप देख सकते हैं ये प्रवक्ता चयन परीक्षा 2013 में आया हुआ है। तो देखो E equals to H C upon lambda हमारा सूत्र है, थोड़ी देर पहले हमने इसको पढ़ा हुआ है। सारी वैल्यूज यहाँ पे हम पुटअप कर देंगे, एच की वैल्यू, सी की वैल्यू एंड लैम्डा की वैल्यू। तो E equals to H, H की वैल्यू यहाँ पे क्या रहेगी, six point six into ten to power minus thirty four into C, विकिरण की जो चाल होती है वो होती है तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड या three into ten to the power eight metre per second. हमने यहाँ वैल्यू रख दी, इसको आप जनरली याद कर, कर लीजिए। एंड लैम्डा हमको दे रखा है hundred into ten to the power minus ten metre. And अभी हम यहाँ से हमको सॉल्व कर लेंगे तो ई की वैल्यू हमारी जनरली, इसको मैं थोड़ा सा कर लेता हूँ, तो निकलेगी वैल्यू हमारी nineteen point eight into ten to power minus eighteen joule, क्योंकि ऊर्जा यहाँ पर हमारी जूल में प्राप्त होती है। तो हमारा माइनस एट्टीन यहाँ पर आ जाएगा हमारा जूल में। एंड ये हमारी ई की वैल्यू हमारे सामने आ चुकी है। आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हमारे। नेक्स्ट क्या बोलता है हमारा 200 वॉट का एक वर्णी प्रकाश स्रोत चार गुणा दस की घात बीस फोटोन प्रति सेकंड ऊर्जा उत्सर्जित कर रहा है, प्रकाश की तरंग दैर्ध्य क्या है। यहाँ पर प्रकाश स्रोत की जो ऊर्जा है वह 200 वॉट है। 200 वॉट, वॉट का मतलब जूल पर सेकंड, यानी कि 200 जूल प्रति सेकंड, 200 जूल ये एनर्जी निकाल रहा है। तो इसको देखेंगे यहाँ पर, तो हमारा ई हम यहाँ पे लेंगे दो हंड्रेड, दो सौ जूल, यानी कि 200 वॉट है हमारा, वॉट मतलब जूल पर सेकंड, यानी कि एक सेकंड में निकाल रहा है, तो एक सेकंड के लिए यहाँ पे निकाल लेंगे हम लोग। तो ई किस्ट हमारा होता है H C upon lambda and E हमारा हो जाएगा यहाँ पर, चूँकि हमें यहाँ पे फोटोन की संख्या भी दे रखी है तो यहाँ पर हम एच सी अपॉन लैम्डा का प्रयोग ना करके हम यहाँ पर प्रयोग करेंगे E equals to N H C upon lambda, ये हमारा सूत्र यहाँ पर हो जाएगा। अब देखो ई हमारा कितना है 200 वॉट, यानी कि 200 जूल एक सेकंड में, तो 200 यहाँ पे ले लेंगे हम लोग। एन हमारा प्रति सेकंड कितने फोटोन गिर रहे हैं, तो सॉरी निकल रहे हैं, तो चार गुणे दस के बीस हमने ले लिया। एच की वैल्यू हम पुटअप कर देंगे और सी की वैल्यू भी हमें बिल्कुल हमारे मुंह पर होनी चाहिए, जबान पर होनी चाहिए, three into ten to power eight. And lambda हमको फाइंड करना है, तो अब अपॉन लैम्डा यहाँ से हम छोटी सी बेसिक मैथमेटिकल कैलकुलेशन करके लैम्डा की वैल्यू फाइंड करेंगे।
तो लैम्डा की वैल्यू हमारी बहुत जल्दी आने वाली है एंड ये हमको हमारी वैल्यू आएगी सारी मीटर में, क्योंकि हम लोग सब कुछ यहाँ पर एम के सिस्टम फॉलो कर रहे हैं। अब देखिए इसको मैं सॉल्व कर लेता हूँ तो उसकी वैल्यू निकलेगी हमारी lambda equals to thirty nine point six into ten to the power minus eight metre. इसको हम और आगे सॉल्व करेंगे तो lambda equals to thirty nine sorry three ninety six into ten to the power minus nine metre, इसको ऐसा भी लिख सकते हैं। और हम जानते हैं ये हमारा फॉर्मूला हो जाएगा, और हम जानते हैं कि ten to the power minus nine का मतलब होता है नैनोमीटर, तो थ्री नाइन सिक्स नैनोमीटर हमारा ये हो जाएगा, क्योंकि टेन टू पावर नाइन का माइनस नाइन का मतलब होता है नैनो। तो यहाँ पे थोड़ी बात जान लीजिए कि वन नैनोमीटर हमारा जो होता है वो होता है ten to the power minus nine metre, and one watt का मतलब हमारा होता है वन जूल पर सेकेंड। ये भी आप थोड़ा सा नोट कर लीजिए। तो ये हमारा आंसर निकल आया है simply three ninety six nanometre. I hope कि ये चीज़ आप ये जानकारी आपको सुनने में आई होगी। और नेक्स्ट टॉपिक इसको हम आगे बढ़ाएंगे इसी चीज़ को अगले लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद।